नमस्ते, अभिवादन आपका Innocent Investor के इस नए वीडियो में। दोस्तों, अभी रिसेंटली मार्केट में एक बड़ी गिरावट आई, उसके बाद बाजार ने थोड़ी सी रिकवरी भी दिखाई, लेकिन इस बीच स्टॉक स्पेसिफिक काफ़ी बड़ी गिरावट आ चुकी है। कई सारे लोगों के कई सारे सवाल भी आए हैं, इसी कारण मैं आपके लिए ये स्टोरी लेकर के आया हूँ। इसको मैं, इस वीडियो को मैं एक स्टोरी कहूँगा, छोटी सी स्टोरी है। रिलायंस और FUTURE GROUP के बीच में जो कुछ भी हुआ, अगर आपको नहीं पता मैं शॉर्ट में समझाने की कोशिश करूँगा। अभी एक हेडलाइन मैं पढ़ रहा था, मैंने सोचा ये आपके साथ ज़रूर शेयर करनी चाहिए बात, क्योंकि यहाँ से आपको मोटिवेशन मिल सकता है, काफ़ी अच्छा वाला मोटिवेशन मिल सकता है। अभी जो बात है उसको समझ लीजिए। रिलायंस जो है ये कंट्रोल ले लिया है फ्यूचर रिटेल स्टोर्स का। अगर आपको नहीं पता फ्यूचर रिटेल स्टोर्स क्या है तो आपको बता दूं, जो आपके शहर में BIG BAZAAR है, फैशन बाज़ार है, ठीक है, ये सब हैं किसके स्टोर, फ्यूचर रिटेल के। अब कहानी थोड़ा सा जान लेते हैं तभी आगे बढ़ूंगा। FUTURE GROUP जो है वो ऑलमोस्ट डेट ट्रैप में फंसते हुए बर्बाद हो गया था, ठीक है, ग्रोथ पे ही फोकस था, ठीक है, रीपेमेंट पे ज़्यादा फोकस था नहीं, और इसी कारण कोविड ने उनके बिजनेस को ऑलमोस्ट चौपट कर दिया। और यहाँ पर रिलायंस के साथ उन्होंने डील करी, अपने बिजनेस को बेचने की बात करी। उन्नीस कंपनियों को मर्ज करके फ्यूचर एंटरप्राइज लिमिटेड बनाई जाएगी, ऐसा उन्होंने कहा, ठीक है। फ्यूचर रिटेल को पूरा रिलायंस रिटेल के हाथों सौंप दिया, जो कि रिलायंस ग्रुप की एक सब्सिडियरी है, रिलायंस इंडस्ट्रीज़ की एक सब्सिडियरी है। तो अब जो FUTURE GROUP है यानी कि BIG BAZAAR है, उसको हैंडल कौन करेगा? रिलायंस रिटेल। इस पे भी बहुत तिकड़म पांच लगा था, अमेजॉन आकर के केस कर दिया क्योंकि अमेजॉन की कुछ हिस्सेदारी थी, उनसे नहीं पूछा FUTURE GROUP वालों ने। वो सब बात बात की जाने दीजिए, मैं स्टोरी आपको सुनाना चाहता था और उसको थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा। एम्प्लॉयज़ को जॉब दी गई, ठीक है। अब आपको बता दूं कि कहीं-कहीं कई सारे स्टोर्स पे बहुत तगड़े से डिस्काउंट चले, क्योंकि एम्प्लॉयज़ जो है जब वो सैलरी ही नहीं पा रहे थे, ठीक है, और इनको जॉब फिर से मतलब रीअपॉइंटमेंट इनकी की गई है। ये सब बेचारे क्या करते, जब सैलरी नहीं मिल रही है छोड़ के जाना पड़ेगा। अब वापस उनको बुलाया गया, बोला गया आपको सैलरी मिलेगी। कहीं-कहीं मैं ये बात कर रहा था, कहीं-कहीं बहुत तगड़े तगड़े डिस्काउंट दिए गए थे, क्योंकि बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट्स थे जो ऑलमोस्ट एक्सपायरी के पास आ गए थे। ये जो डेटा है ये city city to city vary किया होगा, लेकिन कहीं-कहीं तो मैगी जैसी चीज़ें जो कि ऑलमोस्ट एक दो दिन तीन दिन एक्सपायरी पे थी, तीस तीस परसेंट के डिस्काउंट में मिलती हुई मुझे दिखाई दी। वहाँ पर तीस परसेंट का डिस्काउंट जनरली मिलता नहीं है नेस्ले के प्रोडक्ट पे। अब ये कहानी थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड हो गई, मैं आपको ऐसे समझाता हूँ। ये है BIG BAZAAR, ठीक है, BIG BAZAAR है, इनके पास पैसा ही नहीं है अपने एम्प्लॉयज़ को देने के लिए, नया ऑर्डर प्लेस करने के लिए, लैंडलॉर्ड को पेमेंट करने के लिए। और लैंडलॉर्ड्स की भी कंप्लेन को रिलायंस ने सुना। अच्छी बात ये है, ठीक है, लैंडलॉर्ड मतलब ज़मीन मालिक, जहाँ पर ये किराए पे अपने स्टोर्स को खोले हैं, किराया देना ही पड़ेगा, किराया दीजिए, नए सामान को ऑर्डर दीजिए, जब तक पुराने सामान की पेमेंट नहीं करोगे। और ये फंस गए कोरोना के चक्कर में, डेट ट्रैप में। तो रिलायंस ने चौबीस हज़ार करोड़ पैसा देने की बात इनको कही, प्लस वो कंट्रोल लेने की बात कही। यहाँ पर अमेज़ॉन अपना तिकड़म फंसा फंसा रहा था, लेकिन रिलायंस अंदर ही अंदर अपने प्रोडक्ट्स को वहाँ पर शामिल करा रहा था, अपने एम्प्लॉयज़ को भेज रहा था, इनके एम्प्लॉयज़ को फिर से हायर कर रहा था। और इसी कारण, ठीक है, इसी कारण आपके शहर में अगर BIG BAZAAR चल रहा होगा तो वो रिलायंस के दम पे चल रहा है। बर्बादी से आबादी तक की कहानी मैं आपको ऐसे समझाना चाहता हूँ कि देखो दोस्त, हर कोई BIG BAZAAR नहीं बन सकता, लेकिन BIG BAZAAR कितना बड़ा नाम है आप ये जानते हो, और उसके अंदर ही अंदर क्या चल रहा है वो बहुत सारी पब्लिक नहीं जान पाएगी। ऐसे ही आपके साथ जब लॉसेस हों, ठीक है, आपके साथ जब लॉसेस हों या आप किसी भी, जैसे होता है ना कि कभी आप बियर ट्रैप में फंस जाते हो, कभी बुल ट्रैप हो जाता है और लॉस इवेंचुअली आपको होता है कि कोई एक ड्रॉ डाउन आ जाता है। सौ रुपये आप बाज़ार में लेकर के आए थे, लेट से कि सत्तर बचे, लेट से कि साठ बचे, कुछ कुछ लोगों को मैंने चालीस से भी रिकवर करते हुए देखा है। लेकिन ये रिकवरी आसान नहीं होगी, आपको फोकस इस पे करना होगा कि मेरे पास अब जो चालीस है यही मेरा है, जो गए सो गए, जो छोड़ के चले गए वो अपने नहीं थे, वो पराए थे, वो बेवफा बेवफा थे, धोखेबाज थे। जो पैसे गए, जो लोग गए, जाने दीजिए, जो बच्चे हैं उनको एक साथ लीजिए, इकट्ठा कीजिए, स्ट्रैटेजी बनाइए, तरीके बनाइए और फोकस कीजिए छोटे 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 छोटे। अब छोटे छोटे जब आप टारगेट्स बनाओगे ना, उनको अचीव करने पर एक अलग से खुशी मिलेगी, प्लस वो आपके चालीस को ग्रोथ देंगे, ठीक है। और इस गिरावट में आपने एक चीज़ तो सीख लिया कि भले ही स्टॉप लॉस आप लगा करके दस दिन लॉसेस खा लो, लेकिन उस एक दिन के बड़े लॉस से आपको स्टॉप लॉस बचाता है, क्योंकि वहीं पर पूरी साइकोलॉजी डगमगा जाती है। तो यही मैं आपको समझाना चाहता था। फ्यूचर ग्रुप की बात मैं ज़्यादा नहीं करूँगा क्योंकि वहाँ पर कोर्ट का मैटर है यार, कोर्ट की बातें तो वकील लोगों को ही समझ में आ सकती हैं। अब ऐसे इतना इतना ताम झाम है फ्यूचर रिटेल का, ये बिजनेस वहाँ जाएगा, अमेज़ॉन कुछ कर लेगा, इनकी हिस्सेदारी है, उनकी हिस्सेदारी है, क्या से क्या किया जाए। रिलायंस, इनका फ़ायदा है क्या? बिल्कुल फ़ायदा है। अब सोचिए कि जो प्रोडक्ट्स आपके स्टोर में पड़े हैं, ठीक है, अगर वो वो बिके नहीं तो भी तकलीफ़ है। अगर फ्यूचर ग्रुप को तकलीफ़ हो रही है, मतलब फ्यूचर रिटेल को तकलीफ़ हो रही है, तो रिलायंस रिटेल को ही भुगतना पड़ेगा, क्योंकि इन्होंने डील कर ली है, ठीक। अब वहाँ पर इनकी मजबूरी थी लैंडलॉर्ड को पेमेंट देना, यानी कि जो ज़मीन वाले हैं, इनकी मजबूरी थी एम्प्लॉयज़ को रखना, क्योंकि बिना एम्प्लॉयज़ के कैसे आप ऑपरेट करोगे, ठीक है। तो वहाँ पर इनके पैसे खर्च हो रहे हैं, इनके इनके भी कुछ वेस्टेड इंटरेस्ट है ना, अभी इनको भी तो आउटपुट निकालना है ना, ये बैंकों को पेमेंट करेंगे, ठीक है, क्रेडिटर्स जिनको कहा जाता है, लैंडलॉर्ड्स को पेमेंट करेंगे, या सैलरी देनी पड़ेगी इनको, स्टोर के मेंटेनेंस में खर्चा आता है, नए ऑर्डर में खर्चा आता है, और सब कुछ संभालना है। तो रिलायंस जैसी कंपनी पीछे खड़ी है, ये काफ़ी बड़ी बात है फ्यूचर ग्रुप के लिए। और यहाँ पर कहानी का क्रक्स हमको समझ में आता है कि फ्यूचर ग्रुप किशोर बियानी जी की कंपनी थी, ठीक है। अब ये बंदा काफ़ी माइंडेड बंदा, ठीक है, बहुत बड़े कारनामे इन्होंने किए हैं, भारतीय बाज़ार में एक नाम है इनका, जिन्होंने BIG BAZAAR को बनाया उनका नाम नहीं होगा तो किसका होगा। लेकिन ये सोचिए, ये BIG BAZAAR सब कुछ अच्छा करते हुए भी बहुत सारी चीज़ों को नहीं हैंडल कर सकी और उसके बाद डेट ट्रैप में फंसी, उसके बाद इनको बिकना पड़ा, उसके बाद मतलब आप समझ लीजिए कि ऑलमोस्ट बर्बाद हो गई थी कंपनी, किसी को आना पड़ा बचाने। तो आप ये समझ लीजिए कि इतने बड़े लोग, इतने बड़े उनके पास आ, मतलब एक्सपर्ट लोग होते हैं, उसके बावजूद भी वो नहीं बचा पाए। तो आप कोई गिल्ट मत पाला कीजिए कि आपको स्टॉक मार्केट में लॉस हो गया। बहुत लोगों को हो रहा है, जैसे इंडिया में दो चार परसेंट बिजनेसेस सक्सेसफुल होते हैं, ठीक है, ये तो आप जानते ही हो, ठीक है। वैसे ही इंडिया में दो चार परसेंट इन्वेस्टर सक्सेसफुल होते हैं, एक दो परसेंट ट्रेडर सक्सेसफुल होते हैं, लॉन्ग रन की बात कर रहा हूँ। तो आपको ये फोकस करना है कि अगर आपको टॉप में आना है तो उसके लिए कंसिस्टेंसी ज़रूरी है, एक्यूरेसी भी ज़रूरी है, लेकिन ऐसा नहीं कि पहले दिन से ये सब चीज़ें आ जाएंगी, समय लगता है। और जब तक एक बार झटका नहीं लगता, क्योंकि बहुत सारे लोगों को झटका लगा है, कई सारे स्टॉक्स पे भी सवाल आए हैं, मैं वो सवाल लूँगा क्योंकि ज़रूरी है। कई सारे स्टॉक्स पे तो डिस्कशन बनता है क्योंकि वहाँ पर काफ़ी लोग भरोसा करके बड़ी क्वांटिटी भी रख लिए हैं। लेकिन जो मैंने यहाँ इस वीडियो में आपको समझाया वो ज़्यादा ज़रूरी है, उस पर आपका ज़्यादा फोकस होना चाहिए कि घटना दुर्घटना किसी के भी साथ हो सकती है, उससे उबर करके आना ये आपकी जिम्मेदारी है। कोई आए आपको बचाने, ज़रूरी इसकी भी इम्पोर्टेंस नहीं है, आप खुद खुद को बचा सकते हो, ठीक है। फ्यूचर ग्रुप डेट ट्रैप में था, आप नहीं हो ना, ये अच्छी बात है। और जो लोग डेट ट्रैप में हैं उनसे भी एक बा-, बात कहूँगा मैं, सबसे बड़ी चीज़ इंसान के लिए होती है पीस ऑफ माइंड, ठीक है, और उस पर आपका फोकस होना चाहिए। और जो डेट होता है ना वो पीस ऑफ माइंड आने देता नहीं है, चाहे आप कम कमा रहे हो या ज़्यादा, उसी हिसाब से आपके ऊपर डेट का बोझ हो जाता है। तो इसीलिए मैं कोशिश यही करवाता हूँ कि लोग अपने सर पे डेट ना रखें, कम पैसे से ट्रेड कर लो चलेगा, कम कमाओगे गम नहीं कमाओगे, लेकिन अगर उछल कूद मचाओगे तो तकलीफ आप ही को झेलनी है। बस यही सब बातें थी जो मैं शेयर करना चाहता था। तीस हज़ार से ज़्यादा लोगों को रिलायंस ने जॉब दिया, इसके लिए रिलायंस को धन्यवाद, आपने लोगों की जॉब को बताया, बचाया। प्लस BIG BAZAAR जैसे बड़े नाम को हमारे सामने रखा है जीवित, इसके लिए भी रिलायंस रिटेल को धन्यवाद, रिलायंस इंडस्ट्रीज़ को धन्यवाद। बाकी अमेज़ॉन जिस तरीके से टांग अड़ाता है अपनी जगह वो भी गलत नहीं है, लेकिन फिर वही है ना कि क्या ही किया जाए, हर बिजनेस में कुछ ना कुछ रोड़े आते ही रहते हैं। खुशी की बात है कि हमारे सामने पॉजिटिव न्यूज़ है कि रिलायंस जो है कंट्रोल ले करके लोगों को जॉब दे रहा है, लैंडलॉर्ड्स को पेमेंट दे रहा है और नए बड़े ऑर्डर्स क्रिएट कर रहा है, जो कि फ़ायदा ही देगी खासकर वहाँ पर जॉब करने वालों को। और जिन लोगों को फ़ायदा हुआ है डिस्काउंट से, वो सब तो एंजॉय कर ही रहे होंगे। अभी मैं आपसे विदा ले रहा हूँ। ये स्टोरी ज़रूरी थी, इसके पीछे की कहानी को ज़रूर समझिएगा। मेरी जो इंटेंशन थी इस स्टोरी को आप तक पहुंचाने की, I hope आप उसको समझे होगे और उसको पॉजिटिव वे में लेकर के आगे अपनी ट्रेडिंग जर्नी को आगे बढ़ाओगे। दिक्कत सबको आती है, डेंट सबके पोर्टफोलियो पे आता है, डेंट सबके पैसे पे आता है, ड्रॉ डाउन सबका होता है, लेकिन उसके बाद जो ऊपर करके आता है वही असली खिलाड़ी होता है। याद रखिएगा। वीडियो पसंद आई तो लाइक करना। जल्दी मिलेंगे ढेर सारी अच्छे वाली वीडियोज़ में, तब तक के लिए नमस्कार।